युवक को जमकर पीटा। चार दिनों से अस्पताल में भर्ती। रिपोर्ट महाराष्ट्र के जालना की घटना। इस प्रकार की पहले भी एक घटना हुई थी, आप सबको याद होगी। कर्नाटक के मुकेश, जो कि एक मोबाइल फ़ोन की दुकान चलाता था, उसे इसलिए मुस्लिम लड़कों ने पीटा क्योंकि उसकी दुकान में हनुमान जी के कोई भजन चल रहे थे। अब ये घटना महाराष्ट्र में इसी प्रकार की घटना हुई, जहाँ एक हिंदू युवक को होटल में जब वो खाना खा रहा था, तब उसका फ़ोन बजा और फ़ोन में जय श्री राम वाली रिंगटोन बजी तो मुस्लिम लड़कों ने उसे पीटा और इतना पीटा कि चार दिन से वो हॉस्पिटल में है। अब सोचो, हिंदुओं का क्या कोई संवैधानिक अधिकार नहीं? क्या हमारे देश में कानून और संविधान नहीं चलता? यदि कानून ऐसे लोगों को कठोर सजा दे तो इस प्रकार की घटनाएँ रुक सकती हैं। लेकिन हमने देखा कि जो मुकेश वाली घटना थी उसमें क्या हुआ? तो इस प्रकार की घटनाएँ बढ़ने का कारण सिर्फ यही है कि इस प्रकार की घटनाएँ करने वाले कट्टरपंथियों को हमारे देश का कानून ठीक से सजा नहीं दे पाता। तो जब तक इन लोगों को कानून सजा नहीं देगा तब तक ऐसी घटनाएँ लगातार होती रहेंगी। ये एक प्रकार से हमारे देश के कानून को ठेंगा दिखाने जैसा और संविधान का के जो भी संवैधानिक अधिकार हैं उन पर कुठाराघात जैसा है, क्योंकि सभी को अपने धर्म का अनुपालन करने का अधिकार संविधान देता है। फिर मोबाइल में जय श्री राम की रिंगटोन बजना कोई अपराध या कोई पाप नहीं और ना ही किसी की धार्मिक भावनाओं को आहत करने जैसा है। लेकिन उसके बावजूद मुस्लिम लड़कों ने हिंदू लड़के को इसलिए पीटा क्योंकि उसके फ़ोन में जय श्री राम की रिंगटोन बजी। यह पता चलता है कि कितना सेक्युलरिज्म इस विशेष वर्ग जो कट्टरपंथी कहा जाता है उसके अंदर है, कितना भाईचारा है। लेकिन हिंदू इस बात को नहीं समझेंगे जब तक उनकी पिटाई नहीं होती। हिंदुओं को मोबाइल में रिंगटोन जय श्री राम की बजाने के साथ साथ अपनी आत्मरक्षा पर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर कानून बचा पाता तो उस मुकेश को भी बचा लेता और इस व्यक्ति को भी यहाँ बचा लेता, लेकिन कानून आपको नहीं बचा पाता क्योंकि हर जगह कानून आपके साथ नहीं खड़ा रह सकता। इसलिए कानून पर बोझ ना बने और अपनी सुरक्षा की जिम्मेदारी खुद लें। आत्मरक्षा का अधिकार संविधान आपको देता है, धर्म के पालन का अधिकार संविधान आपको देता है। अपने अधिकारों को समझने की आवश्यकता है और अपने अधिकारों को समझते हुए उनका अनुसरण करने की आवश्यकता है, अन्यथा इसी प्रकार कोई भी कट्टरपंथी आपको कहीं भी पीट देगा, जान से मार देगा। ये तो ऊपर वाले की कृपा है कि ये बंदा अभी तक जीवित है, चार दिन से हॉस्पिटल में है। लेकिन कई घटनाएँ ऐसी भी हो चुकी हैं जहां इस प्रकार से हिंदुओं को पीटा जाता है कि वो अपनी जान छोड़ देते हैं, वो मौत को प्राप्त हो जाते हैं। इसलिए हिंदुओं, केवल मोबाइल हाथ में ना रखें, केवल जय श्री राम की रिंगटोन ना बजाएं, बल्कि अपनी रक्षा के लिए भी पूरी तरह सतर्क रहें, सजग रहें और कानून प्रशासन पर भी दबाव बनाएं कि ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए इस प्रकार की घटनाएं करने वाले कट्टरपंथियों, जिहादियों के ऊपर कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए, उनकी प्रॉपर्टी जब्त की जाए, उनके घरों पर बुलडोजर चलाया जाए, उन्हें लंबी सजा दी जाए, उन्हें उम्र कैद की सजा दी जाए, क्योंकि ये एक प्रकार से संवैधानिक अधिकारों का हनन है, ये एक प्रकार से अटेम्प्ट टू मर्डर है। इसलिए सरकार और प्रशासन को भी हिंदुओं की सुरक्षा के प्रति सजग होने की आवश्यकता है। जय श्री राम।